सियासी अखाड़े में प्रधानमंत्री narendra modi की चर्चा तो होती रहती है। फिलहाल कोई बयान या राजनीतिक हलचल नहीं। प्रधानमंत्री narendra modi अपनी ध्यान साधना को लेकर सुर्खियों में हैं। kanyakumari में vivekananda rock memorial में pm modi की ध्यान साधना जारी है। pm modi ने गुरुवार शाम को ध्यान शुरू किया, जो 1 जून की शाम तक जारी रहेगा। जिस शिला पर pm modi बैठकर ध्यान कर रहे हैं, ये वही शिला है जिस पर vivekananda ने ध्यान किया था। pm modi की साधना को लेकर अयोध्या राम मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा, इस शिला पर साधना से pm modi को अद्भुत ऊर्जा और शक्ति प्राप्त होगी। ये वही स्थान है जहां swami vivekananda ने अपनी शक्ति को पहचाना और विश्व में अपना नाम किया। pm modi जानते हैं कि इस समय की समस्याओं का समाधान तपस्या और साधना से ही हो सकता है, इसीलिए उन्होंने चुनी है ये शक्ति से भरपूर जगह, जहां 3 दिन की साधना उन्हें नई ऊर्जा और शक्ति प्रदान करेगी। आचार्य जी ने ये भी कहा कि 4 जून को विजय श्री का झंडा प्रधानमंत्री के हाथों से लहराया जाएगा।
देखो, kanyakumari का जो क्षेत्र है वह स्थापना जो हुआ था वो वहाँ पर स्वयं जाकर के swami vivekananda जी साधना किए थे और उस साधना के बल पर सारे विश्व में अपना नाम और अपनी शक्ति को प्रदर्शन किए थे। जहाँ शून्य के ऊपर बोलने के लिए उनको जब दिया गया था, क्योंकि हमारा देश उस समय परतंत्र था, और वहाँ साधना करने से उनको मन वांछित फल की प्राप्ति होती है। इसलिए इस समय जो समस्या है वो समस्या का समाधान तपस्या से और साधना से संपन्न हो पाएगा। इसलिए जानते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी कि इस समय आवश्यकता उस जगह की साधना की है जहाँ प्रबल शक्ति है और प्रबल शक्ति की प्राप्ति हो। इसलिए वहाँ पर गए, साधना करेंगे 3 दिन, और 3 दिन में ही उनको वह ऊर्जा, वो शक्ति प्राप्त होगी जिससे उनको विजय श्री के जो झंडा है उनके हाथ में आ जाएगा।
kanyakumari की इस शिला पर साधना करने से pm modi को वो एनर्जी मिलेगी जो उन्हें लोकसभा चुनाव 2024 में जीत दिला सके। इस कदम के जरिए हम ये समझ सकते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री किस तरह आध्यात्मिक शक्ति का सहारा लेकर देश को आगे बढ़ाने की सोच रखते हैं। अयोध्या राम मंदिर के मुख्य पुजारी का कहना है कि प्रधानमंत्री का ये कदम एक अद्भुत मिसाल है। साधना और तपस्या से ही मिल सकती है वो शक्ति जो देश को नई दिशा दे सके।
विजय के दृष्टिकोण को रखते हुए एक दिन का भी चुनाव बाकी है, उसके पहले ही वो जाकर के अनुष्ठान शुरू किए हैं और वो आज ही नहीं, ऐसे बीच में बहुत जगह जा कर के जहाँ उनकी आत्मा में जो विचार आते हैं और उनको प्रेरणा जहाँ मिलती है, उसी प्रेरणा के अनुसार वहाँ जाते हैं और साधना करते हैं और साधना का फल उनको मिलता है।
local18 के लिए अयोध्या से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।